Dighvijay Singh और सिंधिया के बीच छिड़े वाक युद्ध में अब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की भी एंट्री हो गई है। उन्होंने शनिवार को कहा कि कांग्रेस की स्थिति तो ऐसी है कि सूत न कपास जुलाहों में लट्ठम लट्ठा। कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह और केंद्रीय मंत्री सिंधिया एक बार फिर आपस में भिड़ गए हैं। इस बार दोनों के जुबानी जंग में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की भी एंट्री हुई है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में हर नेता दूसरे नेता को छोटा करने के लिए बड़ा बयान देना चाहता है। कमलनाथ और दिग्विजय सिंह भी इस होड़ में शामिल हैं। सूत न कपास जुलाहों में लट्ठम लट्ठा। दरअसल शुक्रवार को उज्जैन में दिग्विजय सिंह ने दावा किया था कि इस बार सरकार कांग्रेस की ही बनेगी। हे महाकाल, कांग्रेस में कोई दूसरा सिंधिया पैदा ना हो। जब कमलनाथ सरकार को गिराया गया उस समय राजा-महाराजा बिक गए थे, लेकिन दलित और गरीब विधायक हमारे साथ रहे थे। इसके जवाब में केंद्रीय मंत्री सिंधिया ने शाम को ट्वीट किया कि हे प्रभु महाकाल, कृपया दिग्विजय सिंह जैसे देश विरोधी और मध्य प्रदेश में बंटाढार भारत में पैदा ना हो। इस जुबानी जंग पर शनिवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सिंधिया और जो कांग्रेस छोड़कर साथी भाजपा में आए हैं, उन्हें दिग्विजय सिंह गद्दार बता रहे हैं। वह याद रखें कि वह गद्दार नहीं खुददार हैं। आखिर वे कांग्रेस में कितना अपमान सहते। चुनाव लड़ा सिंधिया के नाम पर और मुख्यमंत्री बना दिया बुजुर्ग कमलनाथ को, और सरकार भी कमलनाथ नहीं पीछे से दिग्विजय सिंह चला रहे थे। कमलनाथ तो नाम मात्र के चेहरे थे। बार बार सिंधिया जी और उनके साथी जन समस्याओं की तरफ ध्यान दिला रहे थे। कमलनाथ का अहंकार इतना बड़ा था कि जब सिंधिया ने कहा कि हम सड़कों पर उतरेंगे तो कहा उतर जाओ। शिवराज ने कहा कि कमलनाथ जी में घमंड इतना कि कहते हैं कि मैं गाड़ी में बैठा कर दूसरी पार्टी में छोड़ आऊंगा। कोई भी खुददार यह कैसे बर्दाश्त करता। मिलने जाए तो कहते थे चलो चलो, आखिर कितने अपमानित होते। और एक बात मैं जोर देकर कहना चाहता हूं कि अगर वह गलत लोग होते तो जनता उनको हजारों वोटों से कैसे जिताती। जो कांग्रेस में रहकर 1000 2000 वोटों से जीते थे, वे भाजपा में आकर 50-60 हजार वोटों से जीते। उन्होंने इस्तीफा दिया, चुनाव लड़ा, शान से जीत कर आए। लेकिन कांग्रेस में तो छोटेपन और ओछेपन की होड़ लगी हुई है। हर नेता दूसरे नेता को छोटा करने के लिए बड़ा बयान देना चाहता है। कमलनाथ और दिग्विजय सिंह भी इस होड़ में शामिल हैं। सूत न कपास जुलाहों में लट्ठम लट्ठा। कांग्रेस का क्या होगा, भगवान मालिक है।